आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चार हेल्दी tiffin की रेसिपी जो बहुत कम समय में बनते हैं, टेस्टी बनते हैं और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी है। इस tiffin को बनाने के लिए पहले से कुछ भी तैयारी करके रखने की ज़रूरत नहीं, समय पर आप इस तरह से झटपट tiffin बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी देखते हैं। तो सबसे पहले बनाएंगे हम सेवई उपमा। तो कढ़ाई में हमने एक चम्मच जितना तेल डाला है। तो देखिए एक कप में सेवई इसमें ऐड करे हूँ। जो कप से या जो कटोरी से नाप कर आप सेवई ले रहे हो उसी कटोरी से नाप कर आपको पानी लेना होगा। तो इसे अच्छे से चलाते हुए भूनना है। सेवई पे तुरंत ही कलर चढ़ जाता है, इसलिए हमें इसे एक जैसे चलाते हुए भूनना है। तो देखिए जब इस तरह से कलर आ जाए ना, उस समय हमें सेवई को निकाल लेना है। और साथ ही हमने उसी कढ़ाई में दो चम्मच जितना तेल ऐड किया है और उसके अंदर हम ऐड करते हैं राई। राई का टेस्ट बहुत अच्छा आता है सेवई में। जब राई अच्छे से फूट जाए उस समय हम इसमें ऐड करते हैं करी पत्ता और साथ ही हमें ऐड करना है एक छोटा कटा हुआ प्याज। और उपमा में हमें जो भी सब्जियां ऐड करना है वो इसी समय ऐड कर लेते हैं। तो एक छोटी कटी हुई गाजर हमने ऐड की है, फ्रेंच बीन्स इसमें ऐड की है बारीक कटे हुई, जिसे इस सब्जियों को पकने में थोड़ा समय लगता है, इसलिए हम इस तरह से इसे पहले ऐड कर लेते हैं और इसे अच्छे से चलाते हुए भून लेते हैं, जिससे प्याज के साथ ये भी अच्छे से भून जाती है। और साथ ही ऐड करे हूँ टमाटर। तो एक छोटा कटा हुआ टमाटर मैंने ऐड किया है, उसी के साथ में ग्रीन पीस इसमें ऐड करे हूँ। और मसालों में हमें लेना है लाल मिर्च पाउडर और साथ ही हल्दी पाउडर लेना है। लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच, हल्दी पाउडर एक चौथे चम्मच हमने डालकर अच्छे से भून लेना है। सब्जियां और मसाले अच्छे से भून जाए उस समय हमें इसमें ऐड करना है पानी। तो पानी हमें कितना ऐड करना है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है सेवई उपमा में। तो देखिए जितना कप हमने सेवई लिया है उतना ही कप हमें इसमें पानी ऐड करना है। तो एक कप हमने सेवई ली थी तो एक ही कप में पानी इसमें ऐड करे हूँ। नमक ऐड करे हूँ एक चम्मच या स्वादानुसार। और जब पानी में अच्छे से बॉईल आ जाए उस समय हमें इसमें ऐड करना है सेवई को। तो इस समय हमने गैस की फ्लेम मीडियम पे रखी है और इस तरह से हम इसे चला लेते हैं। बस इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है और लीड रखकर इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेना है। सेवई को ज़्यादा चलाने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए लीड रखकर हम इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेते हैं, जिससे स्टीम में अच्छे से कुक हो जाती है। तो तीन से चार मिनट हो चुके हैं। बीच में हमने एक बार लीड निकाल कर इसे चला लिया था। तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया से खिला खिला सेवई का उपमा बनकर रेडी है। इस तरह से बनाया हुआ उपमा दिखने में तो बहुत ही अच्छा दिखता है, पर खाने में भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और उसी के साथ मैं इसमें रख रही हूँ पापड़। तो जो उड़द मूंग के पापड़ रहते हैं उसे हमने ट्रायंगल शेप में कट कर कर उसमें मसाला डाला था, तो वो मैं सर्व कर रही हूँ सेवई के साथ में। इस तरह से फ्राइम्स और जो पापड़ रहते हैं उसे हम फ्राई कर कर बच्चों के tiffin में रख सकते हैं।
सेवई उपमा का tiffin बनकर रेडी हो चुका है। तो दूसरा हम tiffin बनाएंगे आलू फ्राई और अजवाइन पराठा। तो उसके लिए कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालकर हमने आधा चम्मच जीरा इसमें ऐड किया है और साथ ही ऐड किया है करी पत्ता। करी पत्ता को मैंने तोड़कर इसमें ऐड किया है और उसी के साथ मैं इसमें ऐड करे हूँ लहसुन, जिसे हमने छोटा छोटा कट कर लिया है। इसे हम चला लेते हैं और साथ ही हम इसमें ऐड करते हैं एक बारीक कटा हुआ आलू। इस तरह से छोटा काट कर आलू डालते हैं तो ये तुरंत ही पककर रेडी हो जाता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है tiffin बनाने के लिए। इसे हम हल्का सा फ्राई कर लेते हैं और उसी के साथ हम इसमें ऐड करते हैं हल्दी पाउडर। एक चौथाई चम्मच मैं इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। बच्चों का tiffin है इसलिए हम ज़्यादा मसाले नहीं ऐड कर रहे हैं। और साथ ही इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच इतना नमक। तो इसे हम अच्छे से चला लेते हैं और लीड रख कर ना तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेते हैं। जब आलू अच्छे से कुक हो जाए उस समय हम इसमें ऐड करेंगे और भी मसाले। इस समय गैस की फ्लेम हमें मीडियम पर रखना है और मीडियम फ्लेम पर हमने आलू को कुक कर लिया है। तीन से चार मिनट हो चुके हैं तो एक बार इस तरह से हम चेक कर सकते हैं। जब आलू अच्छे से कुक हो जाए और हल्के से फ्राई हो जाए उस समय हम इसमें ऐड करते हैं सूखे मसाले, जिसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच और सांभर पाउडर ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच। सांभर पाउडर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है आलू फ्राई का। तो बच्चे अगर tiffin में ज़्यादा सब्जियाँ नहीं खाते हैं तो इस तरह से सिंपल सब्जियाँ बना कर देते हैं तो ये सब्जियाँ वो सूखी भी खाना पसंद करेंगे और पूरा tiffin फिनिश कर कर आएंगे। तो देखिए पराठा बनाने के लिए हमने जिस तरह से हम आटा गूंथते हैं उसी तरह से आटा गूंथ कर एक लोई तोड़कर इस तरह से इसमें तेल लगा रहे हैं और साथ ही मैं अजवाइन इसमें डाल रही हूँ, नमक ऐड कर रही हूँ चुटकी भर और इस तरह से मिक्स कर लेना है। इस तरह से पराठा बनाने के लिए हमें कोई भी स्पेशल आटा गूंदने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इस तरह से हमें पराठा बना लेना है। आप चाहो तो त्रिकोणी पराठा भी बना सकते हैं और इस तरह से कर कर हम सभी तरफ से इसे पैक कर लेते हैं। इस तरह का रोटी वाला tiffin बच्चे नहीं पसंद करते हैं तो हम अलग-अलग शेप में रोटी बना कर दे सकते हैं जो बच्चों को इंटरेस्टिंग लगे और ये पूरा tiffin फिनिश कर कर आए। तो देखिए इस तरह से हमें पराठा बेल लेना है, ज़्यादा पतला बेलने की ज़रूरत नहीं है। तो पराठे को सेकने के लिए हम बटर, घी या तेल का यूज़ कर सकते हैं। घी से बनाया हुआ पराठा ज़्यादा हेल्दी रहता है और अजवाइन का पराठा आलू की सब्जी के साथ बहुत ही अच्छा जाता है। तो इस पराठे को मैं घी के साथ सेक रही हूँ। तो इस तरह से हमें इसमें एक चम्मच इस तरह से घी डालना है और इसे अच्छे से दबाते हुए सेक लेना है जिससे ये अंदर से अच्छे से सिक जाए। इस तरह से बनाया हुआ पराठा बहुत ही बढ़िया खस्ता लगता है, खाने में बहुत ही अच्छा सौंधा सा लगता है। और पराठा हमने मोटा बनाया है इसलिए इसे सिकने में थोड़ा समय भी लगता है। तो देखिए इस समय गैस की फ्लेम मीडियम है, मीडियम फ्लेम पर इस तरह से हमें इसे अच्छे से सेक लेना है।
tiffin में पराठा या रोटी रखते समय पूरी तरह से हमें ठंडा कर कर ही इसे रखना है, जिससे ये पानी ना छोड़े और tiffin में रोटी अच्छी लगे। तो देखिए पराठा बनकर रेडी है। तो tiffin को हम सर्व कर लेते हैं। तो आलू फ्राई हमारा बनकर रेडी हो चुका था, उसे भी रख देते हैं और साथ ही हम इसमें पराठे रख देते हैं। तो इस तरह से भी हम बच्चों को tiffin बनाकर दे सकते हैं जो टेस्टी लगे, हेल्दी रहे। तो साथ ही हम बनाते हैं तीसरा tiffin जो हम बना रहे हैं पनीर पुलाव। तो पैन में हमने एक चम्मच इतना तेल डाला है, सूखी मिर्च डाल रही हूँ और जीरा डाल रही हूँ आधा चम्मच। जीरा अच्छा जब चटक जाए उस समय एक छोटा कटा हुआ प्याज हमने इसमें ऐड किया है। इसे हम चला लेते हैं, प्याज को ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है, बस इसका हल्का सा कलर चढ़ जाए तब तक ही हमें इसे भूनना है। साथ ही इसमें ऐड करे हूँ अदरक लहसुन की पेस्ट। तो एक चम्मच मैं अदरक लहसुन की पेस्ट इसमें ऐड कर रही हूँ और इसे भी अच्छे से भून लेते हैं। और उसी के साथ हमें इसमें ऐड करना है टमाटर। इस पुलाव में अगर आप चाहो तो सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं, सब्जियाँ पसंद है तो आप इसमें सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं, चाहो तो छोटे कटे हुए आलू ऐड कर सकते हैं या बॉईल किए हुए आलू भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए इसी समय मैंने इसमें ऐड करना है सूखे मसाले, लाल मिर्च पाउडर एक चौथाई चम्मच, हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच से भी कम। इसे हम अच्छे से चला लेते हैं और टमाटर जब अच्छे से कुक हो जाए उस समय हमें इसमें ऐड करना है छोटा कटा हुआ पनीर। तो पनीर मैं 50 ग्राम ले रही हूँ और इसे हम इसमें ऐड कर लेते हैं और पनीर को भी अच्छे से चला लेना है। पनीर को ज़्यादा कुक नहीं करना है, बस ये मसाले में कोट हो जाए उस समय हमें इसमें ऐड करना है चावल। और साथ ही हम इस पुलाव में मसाला ऐड करते हैं पाव भाजी का। बच्चों को अक्सर पाव भाजी बहुत ज़्यादा पसंद रहती है, इसलिए हम आधा चम्मच इसमें ऐड करते हैं पाव भाजी मसाला, जिससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा हो जाता है। और उसी के साथ मैंने इसमें ऐड किए हैं पके हुए चावल। नमक ऐड कर रही हूँ स्वादानुसार एक चम्मच के करीब और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए झटपट पनीर पुलाव बनकर रेडी है, जो टेस्टी भी हेल्दी भी है और बहुत ही कम मसालों के साथ बनाया है। बच्चों का tiffin बनाते समय कुछ बातों का हमें ध्यान रखना है, जैसे बच्चों को कौन सी सब्ज़ी ज़्यादा पसंद आती है तो उसी के हिसाब से हमें मसाले इसमें एडजस्ट करना रहते हैं, जिससे उसका स्वाद आए और बच्चे पूरा tiffin फिनिश कर कर आए। तो इस tiffin के साथ मैं रख रही हूँ चिप्स और साथ ही हम पनीर पुलाव रख रहे हैं। पुलाव के साथ में चिप्स या पापड़ हम रख सकते हैं, बिस्किट या फ्रूट्स भी हम रख सकते हैं। तो उसी के साथ हम बनाएंगे नेक्स्ट tiffin, जो हम बनाएंगे handvo. वेज handvo की रेसिपी लेकर आए हूँ। तो handvo बनाने के लिए हमें लेना है एक कप इतनी मोटी वाली सूजी और साथ ही इसमें ऐड करे हूँ दही आधा कप। एक कप में पानी ऐड करे हूँ। तो दही को हमें सूजी में अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे मिक्स कर कर हमें पाँच मिनट के लिए साइड में छोड़ना है, जिससे सूजी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए।
और उसी के साथ हम इसमें ऐड करते हैं एक छोटा कटा हुआ प्याज, छोटा कटा हुआ टमाटर और एक छोटी सी गाजर को हमने कीस लिया था, वो हम इसमें ऐड कर देते हैं। साथ ही हमें नमक ऐड करना है स्वाद अनुसार। एक चम्मच के करीब नमक ऐड किया है। कूटी हुई हरी मिर्च मैं इसमें ऐड करे हूँ। एक हरी मिर्च को हमने कूट लिया था, वो हम इसमें ऐड कर लेते हैं। तो इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस तरह से बनाया हुआ handvo बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और अगर बच्चों को इडली, डोसा या ढोकला पसंद आता है ना तो ये handvo बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और साथ ही एक चम्मच मैं इसमें इनो पाउडर ऐड करे हूँ तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इनो पाउडर डालने के बाद तुरंत ही एक्टिवेट हो जाता है तो तुरंत ही हमें फटाफट से handvo बनाना है। तो पहले से हमने कढ़ाई गरम कर कर रखी थी और इसमें एक बड़ा चम्मच हमने तेल डाला था। तो हमें क्या करना है, देखिए इस तरह से ना चारों तरफ से हमें कढ़ाई में तेल लगा लेना है और इसमें ऐड करना है राई आधा चम्मच। राई अच्छे से फूट जाना चाहिए। साथ ही इसमें ऐड करे हूँ करी पत्ता, हींग ऐड करे हूँ एक चौथाई चम्मच और उसी के साथ हम इसमें ऐड कर रहे हैं तिल। भुनी हुई तिल में ऐड करे हुए एक बड़ा चम्मच भरकर हमें तिल ऐड करना है। तिल से बहुत ही अच्छा स्वाद इसका आता है। तो देखिए इस तरह से हमें कर लेना है जिससे तिल सभी जगह से लग जाए। और इसमें जो handvo का हमने मिश्रण बना कर रखा था ना, वो तुरंत ही डाल देना है। गैस की फ्लेम पूरी तरह से लो रखना है और इस पर लीड रखकर हमें तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसे कुक कर लेना है। ये ऊपर से सूखा दिखाई देता है, उस समय तक हमें कुक करना है। गैस की फ्लेम पूरी तरह से लो रहना चाहिए, इस बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा, वरना ये नीचे से जल सकता है। और जब ये हो जाए उस समय हमें नीचे से साइड इस तरह से छुड़ा लेना है, ऊपर से प्लेट रखकर इसे पलट देना है। और वापस से हमने कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालकर तिल डाल दिया था और देखिए इस तरह से हमें वापस से इसे कढ़ाई में डाल देना है। जो ऊपर की साइड है वो नीचे डाल देना है और लीड रखकर वापस से हमें तीन से चार मिनट के लिए इसे कुक कर लेना है। और जब ये कुक हो जाए तो एक बार हमें इस तरह से नाइफ से इसे चेक कर लेना है। नाइफ जब क्लियर निकले तब ये अच्छे से कुक हो जाता है। handvo को कट करते समय इसे पूरी तरह से ठंडा कर लेना है और उस समय हमें इसे कट कर लेना है। तो साथ ही मैंने नारियल की चटनी बनाई है। इस handvo के साथ हम इडली डोसा वाली चटनी सर्व कर सकते हैं या चाहो तो टमाटो केचप भी सर्व कर सकते हैं। तो tiffin बनकर रेडी है। tiffin की रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video.